नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel Dev MTR. ये है Hero Splendor plus 100 million edition BS6। Splendor plus में पांच वेरिएंट आते हैं और 100 मिलियन एडिशन में रेड कलर का ही ऑप्शन मिलता है। ये splender plus का टॉप मॉडल है। इसमें कंपनी ने कुछ बदलाव किए हैं और इसका प्राइस भी थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है। इसके नए फीचर्स क्या हैं, माइलेज क्या है और इसकी जुलाई 2021 के बाद नई ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस नहीं देखने को मिलेगा सिवाय इसके ग्राफिक्स के। और यहाँ पर आपको hero splendor plus का स्टिकर मिल जाता है और इसके साइड में आपको ग्राफिक्स मिल जाते हैं और इंडिकेटर आपको जो है फ्लेक्सिबल टाइप के मिल जाते हैं बल्ब वाले। और यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है 35 वाट के बल्ब के साथ। और इसका जो फ्रंट की जो टायर की ग्रिप यहाँ से आप देख सकते हो और इसका जो फ्रंट वाला मडगार्ड है वो भी ग्लॉसी रेड कलर में दिया गया है। यहाँ पर आईबीएस का लोगो मिल जाता है और साइड में रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है। और इसके फ्रंट वाले टायर के साइज की बात करें तो यहाँ पर अस्सी सौ अठारह का टायर साइज मिल जाता है। इसमें एमआरएफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। और इसके फ्रंट में आपको telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं। इसके ग्राफिक्स की बात करें तो यहाँ पर आपको पूरे ग्राफिक्स चेंज देखने को मिल जाते हैं और इसके नीचे की जो थीम है वो ब्लैक कलर की दी गई है। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर हीरो का बड़ा सा ग्राफिक्स मिल जाता है जो कि सिल्वर, व्हाइट और डार्क ग्रे कलर का दिया गया है। जैसा कि 100 Million Edition है तो यहाँ भी आपको 100 Million Edition की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और इसके टूल बॉक्स के ऊपर पावर स्टार्ट और प्रोग्राम्ड एफआई की बैजिंग मिल जाती है। और इसके बैटरी पैनल पर splender plus का थ्री में लोगो और नीचे I three S का लोगो मिल जाता है। और इसके पीछे वाला जो टायर साइज है वो अस्सी सौ अठारह का दिया गया है। इसमें भी एमआरएफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको five step adjustable hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं और ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और 130 mm की ड्रम ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है। और इसके पीछे सीट के काउल के ऊपर भी ग्राफिक्स मिल जाते हैं। उसकी सीट की बात करें तो मुझे इसकी जो सीट की क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी नॉर्मल splender के मुकाबले, क्योंकि इसकी जो कुशनिंग है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट दी गई है। और इसके ऊपर 100 Million Edition की बैजिंग भी मिल जाती है। और यहाँ पर आपको वही पुराना वाला ग्रैब हैंडल मिल जाता है जो कि मेटल का क्रोम फिनिश के साथ आता है। और इसके पीछे की साइड में भी आपको जो है टेल लैम्प मिल जाती है बल्ब के साथ और दोनों साइड में इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब वाले। इसके बदलाव की बात करें तो इस बाइक में आपको बॉडी में कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। इसकी सीट बदल दी गई है और यहाँ पर इसके जो ग्राफिक्स हैं और जो स्टिकर है वो पूरे के पूरे चेंज कर दिए गए हैं। और इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 9.8 लीटर की दी गई है। और इसके पीछे की साइड में आपको एक ब्लैक कलर का कंपनी फिटेड साड़ी गार्ड मिल जाता है। यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है और इसका जो चैन सेट कवर है वो प्लास्टिक का दिया गया है जो कि फुली कवर्ड है। और यहाँ पर साइड स्टैंड और मैन स्टैंड मिल जाते हैं। इसके साइड स्टैंड के ऊपर एक सेंसर देखने को मिल जाता है और इसके नीचे की साइड में एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है और यहाँ पर 4 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है। और इसके इंजन के ऊपर हेड के ऊपर एक सेंसर देखने को मिल जाता है।
इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें दिया गया है 97.2 सीसी का air cooled four stroke two valve single cylinder BS6 fuel injected engine. इसकी मैक्सिमम पावर है 8.02 पीएस की 8000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 8.05 एनएम का 6000 आरपीएम पर। इसमें दिया गया है फोर स्पीड गियर बॉक्स। इसका बोर है 50 mm का और इसका स्ट्रोक है 49.5 एनएम का। और इसके एडिशनल फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको एक्सेंस टेक्नोलॉजी मिल जाती है और इसका कर्व वेट है 112 केजी और इसकी ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पैंसठ एम एम की दी गई है। इसकी माइलेज की बात करें तो इस बाइक में आपको पैंसठ से पचहत्तर किलोमीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। और ये इसके इंजन की दूसरी साइड है, यहाँ पर आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन, यहाँ पर ब्रेक पैड दिया गया है और ये इसका कैटेलिटिक कन्वर्टर और यहाँ पर इसके इंजन के हेड के ऊपर एक ऑक्सीजन सेंसर और स्पार्क प्लग दिया गया है। और इसका जो इंजन का जो हेड है वो ब्लैक कलर का दिया गया है और यहाँ पर आपको कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है, इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम दिया है। और इसके एग्जॉस्ट के ऊपर आपको एक मेटल की क्रोम की प्लेट भी मिलती है जो कि अभी असेंबल नहीं है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। अब दोस्तों इसके मीटर कंसोल की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको वही पुराना वाला मीटर कंसोल मिल जाता है जो कि ओडोमीटर और स्पीडोमीटर फुली एनालॉग टाइप का दिया गया है। यहाँ से आप स्पीड देख सकते हैं और यहाँ पर इकोनॉमी जोन और यहाँ पर side stand indication light, I three S की इंडिकेशन लाइट दी गई है। यहाँ पर फ्यूल मीटर मिल जाता है सेपरेट, यहाँ पर गियर की neutral light, engine malfunction light और मैन हेडलाइट इंडिकेशन लाइट और टर्न सिग्नल इंडिकेशन लाइट मिल जाती है। और इसकी जो हैंडल बार रोड है वो क्रोम की दी गई है। यहाँ पर आपको पासिंग स्विच नहीं मिलता है, low beam high beam switch, indicator और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। इसके दूसरी साइड में चलें तो जैसा कि आई थ्री एस मॉडल है तो यहाँ पर आपको आई थ्री एस का स्विच और सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। आप इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखोगे तो इसका जो ग्राफिक्स और जो स्टिकर है वो पूरे के पूरे चेंज कर दिए हैं, जो कि ये हंड्रेड मिलियन स्पेशल एडिशन है splender plus का। और इसकी जो नीचे की जो थीम है वो भी ब्लैक कलर की कर दी गई है, जैसा कि इसके जो सस्पेंशन, इंजन और एग्जॉस्ट सभी ब्लैक कलर के कर दिए गए हैं। और इसकी सीट की क्वालिटी भी पहले से बेहतर बना दी गई है। इसकी ऑन रोड कीमत की बात करूं तो पिचासी हज़ार रुपये इसकी ऑन रोड कीमत है। ये ऑन रोड प्राइस मैंने आपको बताया है Cynosure Hero Madhyamgram Kolkata showroom का। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप मेरे को कमेंट कर देना अपनी सिटी का नाम, मैं आपको आपकी सिटी का Hero Splendor plus hundred million edition का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना। Thank you दोस्तों।